जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आने वाले वर्ष 2020 के राशिफल के बारे में। जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर एस से शुरू होता है, यानी जिन लोगों का नाम एस से शुरू होता है, उनके बारे में हम जानेंगे 2020 के बारे में सब कुछ। उनके करियर इस वर्ष कैसा होगा, उनका व्यवसाय कैसा होगा, वैवाहिक जीवन कैसा होगा, शिक्षा कैसी होगी, प्रेम जीवन सफल होगा या नहीं, आर्थिक जीवन, स्वास्थ्य और साथ में उपाय भी। तो वीडियो को अंत तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, जो नया साल आता है तो उसको लेकर हमारे मन में बहुत सी उम्मीदें जागती हैं। हमारे अंदर नया जोश होता है, नया उत्साह होता है और साथ ही हम ये सोचते हैं कि इस वर्ष हमारे साथ बहुत अच्छा होना चाहिए और हमारे लिए सब कुछ हमें इस नए साल में मिलना चाहिए। कुछ हम नई उम्मीदें भी जगाते हैं, कुछ नए कार्य भी करते हैं। तो ये जो वर्ष है ये आपके जीवन में कैसा समय लेकर आने वाला है, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, जिन लोगों का नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी के एस से शुरू होता है उनके लिए ये हम बताने वाले हैं उनका ये कैसा साल रहेगा। तो इस वर्ष आपके करियर और आपसे आपके व्यवसाय के बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे। आपको अपने काम और आपके व्यवसाय में काफ़ी बढ़ोतरी इस साल देखने को मिलेगी। ये इसलिए होगा क्योंकि गुरु ग्रह ग्रोथ और सक्सेस देने वाला ग्रह माना जाता है और इस साल में आपके ऊपर इन इस ग्रह की सबसे अधिक कृपा होने वाली है। अपने कार्य क्षेत्र में आपको इस साल की शुरुआत से ही ये गुरु का आशीर्वाद आपको दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आप अपना व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं, तो आप आराम से कर सकते हैं। अगर आप नौकरी कर रहे हैं और उसके साथ साथ आप कोई छोटा व्यापार करना चाहते हैं तो भी आप इसमें सफल हो सकते हैं। आपके लिए विदेशी प्रोजेक्ट लेने और देने के लिए भी ये समय बहुत लाभकारी रहेगा। यानी आप विदेश से जुड़ा हुआ कोई कार्य करते हैं या आप प्लानिंग कर रहे हैं विदेश से जुड़े हुए कुछ कार्य करने की, किसी प्रोजेक्ट को करने की, तो ये आपके लिए बहुत ही लाभदायक समय रहेगा। आपके काम में जो दिक्कतें इस वर्ष आई थी, यानी 2019 में आई थी, इस साल वो आपकी दूर होंगी। ये 2020 वर्ष आपके लिए खुशियाँ लेकर आएगा। आपके कार्य क्षेत्र में आपको नरमी से पेश आना होगा और इस समय आपको अपने जो आपके अंदर जो एक उत्सुकता होती है उसको आपको बढ़ावा देना होगा।
इस समय आपका कार्यक्षेत्र आपके लिए बहुत ही हितकर रहेगा और इस वर्ष का जो जुलाई का महीना है वो बेरोज़गार लोगों के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। जो अपनी एजुकेशन हाल ही में कंप्लीट किए होंगे उनके लिए कहीं प्लेसमेंट हो सकता है। एक अच्छा प्लेसमेंट उनका इंतज़ार करेगा और जुलाई में खुशखबरी सुनने को मिलेगी। बेरोज़गार युवकों को, बेरोज़गार युवतियों को नौकरी की प्राप्ति इस समय हो सकती है। तो नई जॉब के लिहाज से ये वर्ष बहुत अच्छा रहेगा। आपकी खुशियाँ इस समय पूरी हो सकती हैं। अब बात करेंगे वैवाहिक जीवन की। तो इस साल में दाम्पत्य जीवन बेहद अच्छा रहेगा। आपको अपने पार्टनर से इस समय विशेष प्यार की प्राप्ति होगी, सह, हर कार्य में सहयोग मिलेगा और हर जटिल लगने वाले मसले को आप आसानी से सुलझा भी पाएंगे। इस साल आप दोनों के बीच एक अलग सी बॉन्डिंग बन जाएगी, जो शायद आपको अपनी ज़िंदगी में पहली बार महसूस हो कि आपकी इतनी अच्छी बॉन्डिंग भी हो सकती है। आप अपने ससुराल पक्ष से भी और अधिक करीब होंगे, जिसकी वजह से आपका पार्टनर आपसे विशेष रूप से खुश होगा और आपकी बॉन्डिंग में इस चीज़ का बहुत बड़ा हाथ होगा। इस साल आपकी ज़िंदगी में किसी नए मेहमान की दस्तक भी हो सकती है, बच्चे का जन्म हो सकता है, संतान की प्राप्ति हो सकती है और बच्चे के जन्म के बाद आपके काम को भी ऊंचाइयां प्राप्त होंगी। यानी बच्चे के बच्चे के जन्म के बाद आपका भाग्य एकदम से खिल उठेगा और आपके जीवन में जो परेशानियां थीं सभी खत्म होंगी और आप अपने कार्य क्षेत्र में ऊंचाइयों को छूते हुए नजर आओगे। अब हम बात करेंगे आपकी शिक्षा के बारे में। तो शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए इस वर्ष कई तरह की उपलब्धियां लेकर आएगा। आप शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे रिजल्ट्स पा सकेंगे, क्योंकि ज्ञान के देवता गुरु आप पर विशेष दृष्टि बनाए हुए हैं। इसलिए आपकी एकाग्रता इस वर्ष बहुत प्रबल रहेगी, जिससे आपको पढ़ाई में किसी भी प्रकार से दिक्कत नहीं होगी। शिक्षकों का भी इस वर्ष आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा, जिसकी वजह से कई जटिल परेशानी में अगर फंसे होंगे, सवालों से घिरे होंगे, तो उनके हल भी आपको आसानी से मिल जाएंगे। विदेश जाकर यदि शिक्षा आप प्राप्त करना चाहते हैं तो वहाँ जाने का अवसर मिलेगा। विदेश जाकर आप शिक्षा प्राप्त कर पाएंगे। हालांकि आपको ध्यान देना होगा कि आपको वहाँ तक कैसे पहुँचना है, इसके लिए आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। शिक्षा के लिए अगर आपको लोन नहीं मिल रहा है तो आप पुनः प्रयास करें, आपको हो सकता है आपकी इच्छा पूरी हो और आपको लोन भी मिल जाए, जिससे आपकी जो बाहर पढ़ाई का सपना है वो पूरा हो सके। अब हम बात करेंगे आर्थिक जीवन के बारे में। ये जो 2020 वर्ष आ रहा है, इसमें आपके आर्थिक जीवन में एक उछाल देखने को मिलेगा। हर काम में आपको मुनाफा मिलने की उम्मीदें बनी हुई हैं। आपको नए काम अगर शुरू करने हैं तो इस वर्ष आप शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इस वर्ष आप जो भी काम शुरू करेंगे उसमें आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। हो सकता है शुरू में कुछ दिक्कत हो, काम धीमे चले या उसको चलने में थोड़ा टाइम लगे, लेकिन जैसे जैसे आपका काम चलेगा, जैसे जैसे समय व्यतीत होगा, आप आगे बढ़ते जाएंगे और फ़ायदा ज़रूर मिलना शुरू होगा। क्योंकि जब भी किसी कार्य की शुरुआत होती है तो वो एकदम से नहीं प्रोग्रेस करता है, एकदम से नहीं चलता है, उसके लिए टाइम देना होता है। तो ये आपका इस वर्ष में आपका नया व्यवसाय भी शुरू हो सकता है और वो चल भी सकता है। आपके प्रमोशन के चांस भी इस वर्ष बनेंगे, पर आपको उसके लिए अपने बॉस या अपने सीनियर्स के साथ हुए मतभेद को ज़रूर सुधारना होगा। अपनी छवि को सबसे पहले आपको साफ सुथरा और अच्छा बनाना होगा। अपने बॉस के साथ अच्छे से पेश आएँ, अपने सीनियर्स के साथ अच्छे से पेश आएँ, उनकी हाँ में हाँ ज़रूर मिलाएं। अगर आप शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं, वहाँ से आप कार्य करते हैं, तो भी ये आपके लिए फ़ायदे का सौदा हो सकता है। लेकिन आप एक कार्य भी करें, आप अपने मिले प्रॉफिट में से गरीबों को सहायता भी दें, जो आपके लिए लाभकारी साबित होगा। अब हम बात करते हैं प्रेम जीवन के बारे में। तो प्रेमी जोड़ों के लिए तो ये वर्ष बहुत ही खुशनुमा रहने वाला है। आपको अपने रिश्ते में अपने पार्टनर के साथ हर मोड़ पर आप उनका उसका साथ मिलेगा। यानी अगर आपसे कोई गलती हो भी जाती है तो भी आपका पार्टनर आपको समझेगा और आपसे दूर नहीं होगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप जानबूझकर गलतियों पे गलतियां करते रहें और अपने पार्टनर के अच्छे बर्ताव का फ़ायदा उठाएं। इस साल आप अपने दिल के राज अपने पार्टनर को बता सकते हैं। किसी तरह की धार्मिक यात्रा पर आप और आपका पार्टनर जा सकते हैं और इस यात्रा से आपके रिश्तों में एक मजबूती दिखाई देगी जो आप महसूस करेंगे। और आप लोगों को आपकी इस जोड़ी से जलन भी हो सकती है, जिसकी वजह से वो आपके रिश्ते में खटास डालने की कोशिश भी कर सकते हैं। लेकिन आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। बस एक दूसरे पर विश्वास और एक दूसरे की भावनाओं की कद्र, एक दूसरे को सम्मान देना आप रखेंगे तो कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अब हम जानेंगे कि आपका स्वास्थ्य कैसा होगा। तो इस वर्ष का जो 2020 में आपका स्वास्थ्य है उस पर भी गुरु की दृष्टि है और ये भी आपके लिए राहत भरा रहेगा, क्योंकि गुरु बृहस्पति जो हैं वो हर तरह से अच्छे ग्रह माने गए हैं, शुभ ग्रह माने जाते हैं। लेकिन फिर भी आपको कुछ बातों का ध्यान तो रखना होगा। आपको अपने तलवों का, खासकर आपके पैरों का आपको ध्यान रखना होगा। उनसे जुड़ी कोई दिक्कत इस वर्ष आपको परेशान कर सकती है, या फिर आपके घुटनों से जुड़ी दिक्कत आपको परेशान कर सकती है। खास तौर से उन लोगों के लिए जो बुज़ुर्ग हैं, जो 60 साल से ऊपर के व्यक्ति हैं, वो अपने घुटनों का ध्यान रखें और अपने पैरों का खास तौर पर ध्यान रखें। नीचे तलवे जो होते हैं उनका आप ध्यान रखें, क्योंकि उनसे जुड़ी हुई दिक्कतों का सामना इस वर्ष आपको करना पड़ सकता है, जिसके लिए आपको अपने खान पान पर विशेष तौर पर ध्यान देना होगा। और किडनी इन्फेक्शन होने की संभावना है, उस पर ध्यान देना होगा। प्रतिदिन अधिक से अधिक पानी पिएं जिससे आपकी किडनी अच्छी रहे। बाहर के खाने पीने से बचें, कभी कभार खा लें, लेकिन ऑयली खाने से आपको इस वर्ष ज़रूर बचना होगा। अगर आपने सही दिनचर्या अपनाई तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां दूर होंगी, उतना परेशान आपको नहीं करेंगी। तो दोस्तों, अब हम जानेंगे उपाय के बारे में। तो इस वर्ष आप गुरुवार के व्रत ज़रूर रखें। हर हफ्ते गुरुवार के दिन आपको व्रत रखना है और साथ में गुरु का जो बीज मंत्र होता है उसका 108 बार जप करना है। तो ये पूरा वर्ष आपके लिए कई तरह की खुशियां लेकर आ सकता है, आपके जीवन में बाहर लेकर आ सकता है। तो दोस्तों, ये हमने जाना एस नाम वाले जातकों का 2020 का राशिफल। और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।